ग्रीन आइलैंड फाइकस के सभी पहलुओं पर चर्चा करेंगे, जिसे चाइनीज़ फाइकस या Chinese Banyan Tree भी कहा जाता है। इसका साइंटिफिक नेम Ficus Microcarpa है। Welcome back to Reema's Nature's Nest. मैं हूँ रीमा। पॉट साइज से लेकर Propagation रिजल्ट्स तक आप सभी इसी वीडियो में देखेंगे, इसलिए अंत तक बने रहिएगा। अपनी थिक, ग्लॉसी और राउंड शेप्ड लीव्स की वजह से आर्टिफिशियल प्लांट का इंप्रेशन देता है। Bonsai लवर्स के लिए one of the best plant है। पूरे साल ऐसे ही हरा भरा दिखाई देता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, मानसून सीज़न अभी ख़त्म हुआ है, उसमें इस प्लांट की ग्रोथ बहुत ही बढ़िया तरीके से हुई है। मानसून सीज़न किसी भी प्लांट की ग्रोथ के लिए बेस्ट टाइम होता है। उस समय प्लांट अपनी फुल ग्रोथ पर होता है। मेरा ये प्लांट आठ से दस महीने पुराना है, लेकिन ऐसा दिखाई देता है जैसे दो से तीन साल पुराना है। आपके प्लांट की भी ऐसी ग्रोथ हो सकती है, उसकी लीव्स की शाइनिंग भी ऐसे ही रह सकती है, मेरी कुछ बताई हुई बातों को फॉलो करके। सबसे पहले हम पॉट साइज़ की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बात बताना ज़रूरी है कि फाइकस को रूट बाउंड होना पसंद है। इसके लिए इसे बहुत जल्दी जल्दी इसका पॉट चेंज मत करते रहिए। इसे इसमें एक ही पॉट में तीन से चार साल रहने दीजिए। ये देखिए मेरा plant ten inches earthen pot में लगा हुआ है और इसकी स्टेम देखिए कितनी थिक हो गई है। धीरे धीरे Bonsai का लुक ले रहा है। कुछ सालों में ये Bonsai जैसा दिखाई देने लगेगा। ये इसकी एरियल रूट्स हैं, जिसे प्रॉप रूट्स कहा जाता है। प्रॉप रूट्स दिखाई देने का मतलब है आपके प्लांट को फुल क्लाइमेटिक कंडीशन मिल रही है, जिसका मतलब है कि आपका प्लांट बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ कर रहा है। इन एरियल रूट्स को हटाइए मत, क्योंकि इससे इसका लुक एक ओल्ड ट्री की तरह दिखाई देता है। ऐसा लगता है किसी पुराने पेड़ को लाकर हमने पॉट में लगा दिया है। इन सब के बाद अब हम करेंगे इसके सॉइल मिक्सचर की बात। इसे अपनी सॉइल में नमी पसंद है। ये देखिए इसके सॉइल में नमी बनी हुई है। इसके लिए 40% garden soil, 30% compost, 20% sand, 10% cocopeat. Cocopeat इसलिए ली है ताकि नमी बनी रहे। एक मुट्ठी नीम का लीफ पाउडर और एक चम्मच फंगीसाइड, साफ का या बेविस्टीन किसी का भी ले सकते हैं, जिसमें ये प्लांट बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ करेगा। आप देखिए मिट्टी में नमी बनी हुई है, लेकिन पानी रुका ना रहे। वेल ड्रेन्ड सॉइल मिक्सचर होना चाहिए और इसके एरियल रूट्स को बिल्कुल भी कट मत करिएगा। इसके बाद हम इसकी सनलाइट की बात करेंगे। फुल सन लविंग प्लांट है। कम से कम पाँच से छः घंटे की धूप इसे चाहिए। धूप में इसकी ग्रोथ और पत्तियों की चमक बनी रहती है। नई नई लीव्स ऐसे दिखाई देती हैं जो बेहद ही खूबसूरत लगती हैं। ऐसा नहीं है कि इस प्लांट को हम इंडोर नहीं ग्रो कर सकते, इंडोर भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इसे ऐसी विंडो के पास रखिए जहां इसे दो से तीन घंटे की ब्राइट लाइट मिलती रहे। अगर इसे छांव में रखेंगे इसमें न्यू ग्रोथ देखने को नहीं मिलेगी और आपका प्लांट बहुत अच्छे तरीके से नहीं चलेगा।
सनलाइट के बाद वाटर रिक्वायरमेंट की बात करेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि इसे अपनी सॉइल में नमी पसंद है। एक बार प्लांट एस्टेब्लिश हो जाए, तब ये ड्राउट टॉलरेंट हो जाता है। बाय चांस दो से तीन दिन पानी नहीं दे पाए हैं, तब भी ये सर्वाइव कर जाएगा। लेकिन फ्रिक्वेंटली अगर हम ऐसा कर रहे हैं और इसकी मिट्टी लगातार सूखी रह रही है, तब ये डाई बैक कर जाएगा। कभी कभार ऐसा चल जाता है कि दो से तीन दिन में पानी आप नहीं दे पाए हैं, तब आपका प्लांट सर्वाइव करेगा। लेकिन हमेशा ऐसा मत करिए। समर में इसे सुबह शाम पानी की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन विंटर में वीक में आप दो से तीन बार पानी दे सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इसके पेस्ट अटैक को लेकर है। इसमें वाइट कॉटन जैसे छोटे छोटे मिली बग्स का अटैक हो जाता है। नए नए ब्रांचेस में ये ऊपर की तरफ़ चिपक जाते हैं और उस टहनी का, उस ब्रांच का सारा रस चूस लेते हैं, जिससे प्लांट डाई बैक कर जाता है। मिलीबग के अटैक से बचाने के लिए एक लीटर पानी में एक छोटा चम्मच नीम ऑयल और एक चम्मच डिश वॉश, इन दोनों को मिलाकर अच्छे से स्प्रे करते रहिए, जिससे प्लांट मिलीबग के अटैक से बचा रहेगा और आपका प्लांट सर्वाइव कर जाएगा। अब हम इसके फर्टिलाइज़र की बात करेंगे, क्योंकि ये एक ग्रीन लीफी प्लांट है, इसके लिए नाइट्रोजन बेस्ड फर्टिलाइज़र सफिशिएंट रहेगा। काउडंग का लिक्विड फर्टिलाइज़र हर दो महीने के गैप पर देते रहिए, लेकिन विंटर में दिसंबर और जनवरी के महीने में इसे फर्टिलाइज़र ना दें, क्योंकि उस समय इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा नहीं होती। फर्टिलाइज़र देने के लिए फरवरी से आप इसमें फर्टिलाइज़र दे, देना शुरू कीजिए, क्योंकि उस समय से इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट हम लेंगे इस प्लांट को किस तरीके से बुशी बनाया जाए जिससे इसकी हाइट भी मेंटेन रहे, दिखने में भी सुंदर दिखाई दे। इसके लिए टाइम टाइम पर पिंचिंग प्रूनिंग करते रहिए, इससे इसकी हाइट मेंटेन रहेगी। ये देखिए इस ब्रांच को कट कर दिया था मैंने। कट करने के बाद इसमें तीन ब्रांचेज नहीं निकली हैं। ये देखिए एक, ये दो और तीसरी ये वाली ब्रांच। इस तरीके से पूरे प्लांट को अगर आप प्रून कर देंगे, आपकी न्यू न्यू ब्रांचेज निकलेंगी। लेकिन प्रूनिंग का टाइम होता है, या तो आप फरवरी में करिए या रेनी सीज़न में करिए। ये दो सीज़न ऐसे होते हैं जब आप इनमें पिंचिंग प्रूनिंग कर सकते हैं, जिससे प्लांट की ग्रोथ बहुत जल्दी और बहुत तेज़ी से होगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे Propagation मेथड की। तीन तरीके से propagate किया जाता है, वाटर के थ्रू, कटिंग के थ्रू, एयर लेयरिंग के थ्रू। कोई भी छः से सात इंच तक की कटिंग इस तरीके से लेकर आप पानी में लगा दीजिए, किसी भी तरीके के सॉइल मिक्सचर में लगा दीजिए, चल जाएगी। एयर लेयरिंग के थ्रू इसमें एक टहनी को ले लिया जाता है। इस तरीके की टहनी में एयर लेयरिंग करी जाती है। नर्सरी वाले अपना प्लांट ज़्यादातर ऐसे ही तैयार करते हैं। मैंने भी एक कटिंग के थ्रू एक एक्सपेरिमेंट किया था और वो मैं आपको दिखाऊंगी। मैंने भी अपनी कटिंग को प्लांट एक बनाया है कटिंग के थ्रू, आप देखेंगे इसमें। ये देखिए सिक्स इंचज़ की मैंने एक कटिंग ले ली थी और इसे पंद्रह दिन पहले करीब मैंने लगाया था। नॉर्मल सॉइल मिक्सचर था, उसमें लगा दिया था। आज देखेंगे इसकी रूटिंग कैसे हुई है।
किसी भी शार्प टूल की हेल्प से आप साइड से थोड़ा सा मिट्टी को लूज़ कर लीजिए, जिससे इसे निकालने में दिक्कत ना आए। कई बार प्लांट एस्टेब्लिश हो जाता है, उसकी रूट डेवलप हो जाती हैं और निकालते रूट टूट भी जाती हैं। थोड़ा सा आराम से निकालिए। इस तरीके से देखिए, इसमें ये देखिए पंद्रह दिन में ही रूटिंग स्टार्ट हो गई है। इस तरीके से आप भी न्यू प्लांट्स बना सकते हैं और अगर आप Bonsai मेकर हैं तो आप अपने इन्हीं कटिंग के थ्रू कुछ सालों इनकी देखभाल करके Bonsai का लुक दे सकते हैं। उम्मीद करती हूँ Ficus Microcarpa के विषय में दी गई ये जानकारी आप लोगों के लिए यूज़फुल रहेगी। comment section में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए प्लांट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखिए, अपने अपनों का ध्यान रखिए।